Hello everyone, welcome back to my channel. Friends, आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ बिल्कुल बेसिक इंग्रेडिएंट से बनने वाली सूजी की एक मिठाई की रेसिपी शेयर कर रही हूँ।
इस मिठाई को बनाने के लिए हम बारीक सूजी का यूज़ करेंगे, लेकिन अगर आपके पास बारीक सूजी ना हो तो आप मोटी वाली सूजी को ही ग्राइंडर में एक बार चला लीजिए, जिससे कि वो बारीक हो जाएगी। इस मिठाई को बनाने के लिए हम एक पैन में एक से दो चम्मच घी लेंगे और इसके साथ ही एक कप हम लेंगे सूजी।
और सूजी को बिल्कुल लाइट पिंक होने तक हल्का सा हम रोस्ट कर लेंगे। ज़्यादा नहीं इसको रोस्ट करना है, बस इतना ही रोस्ट करना है।
हम एक पैन में सूजी का डबल पानी लेंगे। हमने एक कप सूजी के लिए यहाँ पर दो कप पानी लेंगे और पानी जब थोड़ा गर्म हो जाए तो हम इसमें चीनी ऐड करेंगे। मैं एक कप सूजी के लिए एक कप से थोड़ा सा कम चीनी ले रही हूँ और इसके साथ ही इसमें एक से डेढ़ चम्मच क्रश्ड हरी इलायची डालेंगे।
और इसको चलाते हुए पानी में एक बॉयल आने तक पैन को कवर कर लेंगे, जिससे कि चीनी पानी के साथ अच्छे से घुल जाए। तो एक बॉयल आने के बाद चीनी जो है वो पानी के साथ अच्छे से डिज़ोल्व हो चुकी है। तो अब रोस्ट की हुई सूजी को हम पानी में थोड़ा-थोड़ा डालेंगे और मिक्स कर लेंगे। और सूजी को ना लो फ्लेम पर हम धीरे-धीरे मिक्स करते हुए थोड़ा थिक होने तक पका लेंगे। तो सूजी यहाँ पर पककर थिक हो चुकी है। अभी इसको ढककर हम ठंडा होने देंगे और जब सूजी ठंडी हो जाए तो हम इसको दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो अब हम सूजी में एक से दो चम्मच घी डालकर इसका एक सॉफ्ट डो तैयार करेंगे, ताकि फ्राइंग के टाइम पर ना सूजी की जो मिठाई है वो फ्राई करते हुए तेल में टूटे ना। तो मैंने सूजी को गूंथ कर इसका एक सॉफ्ट डो तैयार कर लिया है। अब सूजी में से थोड़ा सा पोर्शन निकालते हुए हम इस तरीके से हथेली पर एक राउंड शेप देते हुए फ्लैट कर लेंगे। तो इस तरीके से हमें इसको मिठाई की शेप में तैयार करना है। तो मैंने यहाँ पर ये सारी मिठाई इस तरीके से इस राउंड शेप में तैयार कर ली है। अब हमें इन तैयार की हुई मिठाई को फ्राई करना है। इसके लिए पैन में हम घी या फिर कुकिंग ऑयल डालेंगे और जब ऑयल या घी गर्म हो जाए तो इन मिठाई को फ्राई होने के लिए ऑयल में डाल देंगे। पहले एक तरफ से फ्राई होने देंगे।
और जब मिठाई एक तरफ से अच्छे से फ्राई हो जाए तो पलटते हुए दूसरी तरफ से भी फ्राई कर लेंगे। इन मिठाई को हम गोल्डन और क्रिस्पी होने तक फ्राई करेंगे। तो इस तरीके से ही सेम सारी मिठाइयों को फ्राई कर लेंगे। और फ्राई करने के बाद आप इन मिठाई को किचन टॉवल के ऊपर रखें ताकि किचन टॉवल की हेल्प से इनमें जो एक्स्ट्रा ऑयल है ना वो थोड़ा निकल जाए। तो बस बहुत सिंपल सी इजी एंड क्विक रेसिपी है ये, लेकिन खाने में ये suji ki meethayi बहुत ही डिलीशियस लगती।
आप इनको फेस्टिवल्स के टाइम पे बना सकते हैं या जब भी आपका मीठा खाने का मन हो आप इन्हें घर में इजीली बना सकते हैं। तो अगर आपको मेरे चैनल पर ये रेसिपी पसंद आती है फ्रेंड्स तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा
एंड साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Till then take care, bye bye and thank you.